Israel हमास युद्ध के और गहराने की आशंका बढ़ गई। युद्ध के बीच America ने परमाणु हथियारों से लैस पनडुब्बी को परसियन खाड़ी में तैनात कर दिया है। माना जा रहा है कि ईरान को जवाब देने के लिए America ने इस पनडुब्बी को तैनात किया है। ईरान की ओर से लगातार बयान आ रहा है कि Israel में गाजा पट्टी पर हमले नहीं रुके तो वह भी America के खिलाफ युद्ध में शामिल हो जाएगा। ऐसे में America का ये कदम ईरान की घेराबंदी के तौर पर देखा जा रहा है। सर, नए घटनाक्रम का एनर्जी बाजार पर कितना असर होगा?
अब Israel और हमास का युद्ध है, Israel या या फिल, या फिलिस्तीन का संकट थोड़े ज़्यादा विस्फोटक मुकाम पर है। दो महत्वपूर्ण और एक्टर या दो महत्वपूर्ण देश इस पूरे मामले में सामने आ रहे हैं, इसमें लेबनान और ईरान। ईरान की तरफ से कोशिशों को देखते हुए America ने, जो शायद यम किप्पुर वार की तुलना में 1973 वाले वार की तुलना में ज़्यादा बेहतर ढंग से तैयार है, उसे अरब देशों का तेल नहीं चाहिए, अरब तेल के मामले में वो आत्मनिर्भर है और वो मध्य पूर्व में अपनी जो खोई हुई ताकत है मध्य पूर्व की पॉलिटिक्स में, में उसे हासिल करने के लिए थोड़ा एग्रेसिव होकर सामने आ रहा है। ये तो कूटनीति और रणनीति की बात हुई, पर इसका सबसे बड़ा असर इस क्षेत्र में ऊर्जा और एनर्जी के के, के पूरे परिदृश्य पर पड़ रहा है। अब दुनिया भर के बैंकर्स ये कह रहे हैं कि इस इलाके में नई तेल परियोजनाओं, नई गैस परियोजनाओं में निवेश का समय नहीं रहा, यहाँ पर नया पैसा लगाए जाने की ज़रूरत नहीं है। उदाहरण के लिए एक अरब गैस पाइपलाइन का प्रोजेक्ट है जो कि इजिप्ट और जॉर्डन को कनेक्ट करता है और सिनाई से जाता है। यह माना जा रहा था कि अगर ये पाइपलाइन बनती है तो पूरे अरब के हिस्से में नेचुरल गैस की सप्लाई बेहतर होगी और इससे बहुत सारे उद्योगों को, इजिप्ट के आसपास बहुत सारे उद्योगों को फ़ायदा मिलेगा क्योंकि ये नेचुरल गैस की आपूर्ति होगी। इसके अलावा अरब की अब बाकी अर्थव्यवस्थाओं में, सऊदी अरब के अलावा भी बाकी अर्थव्यवस्थाओं में, में कच्चे तेल की खोज, गैस की खोज, एनर्जी से जुड़ी हुई तमाम परियोजनाओं में निवेश होने वाला था। पिछले बीस एक सालों में इस क्षेत्र में तमाम बड़ी कंपनियों ने, अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों ने, फंड्स ने, बैंकर्स ने काफ़ी पैसे लगाए हैं क्योंकि भविष्य की एनर्जी की आपूर्ति यहाँ से पूरी होनी है। अब ये जंग जिस मुकाम पर पहुंची है वहाँ इस निवेश के रुकने की संभावना, रुकने का खतरा दिखाई दे रहा है। इसका इसकी आ, इसका असर क्या है? इसका असर पूरी दुनिया ये मान रही है कि अगर ये समय से निवेश नहीं आया तो गैस और तेल के बाजार में फिर तेजी तेजी कभी ख़त्म नहीं होगी और इसलिए कच्चे तेल की कीमतें पचासी, नब्बे डॉलर, सौ डॉलर के आसपास लंबे समय तक बनी रहेंगी। अस्सी डॉलर, नब्बे डॉलर का तेल लगभग न्यू नॉर्मल जैसा हो जाएगा क्योंकि इन अर्थव्यवस्थाओं को जितनी पूंजी चाहिए नए उत्पादन की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए वो अगले दो तीन साल तक आने की संभावना नहीं है।